अगेन आपका स्वागत है BSc second year linear algebra mathematics first book. ये therom जो कि डायमेंशनल्स है। ओके, therom क्या दिया हुआ है? If W one and W two are two sub space, W one and W two दो टे सब स्पेस है। किसके सब स्पेस है? वी ओवर एफ का। एक वेक्टर स्पेस है जो वी ओवर एफ है, वी के सब स्पेस है डब्ल्यू और डब्ल्यू टू। तब हमें प्रूफ करना है कि dimensional W one plus dimensional W two बराबर होंगे dimensional W one plus dimensional W two minus dimensional W one intersection W two. Intersection मतलब क्या होगा? जो एलिमेंट डब्ल्यू वन में होगा वही एलिमेंट डब्ल्यू टू में होगा। मतलब दोनों, मतलब डब्ल्यू वन में मान लो एक दो तीन चार एलिमेंट है, ओके, और डब्ल्यू टू में मान लो एक दो तीन पाँच एलिमेंट है, तो W one intersection W two क्या हो जाएगा? एक दो तीन। मतलब दोनों के में कॉमन एलिमेंट जो होंगे वो W one intersection W two होगा। इंटरसेक्शन का मतलब ध्यान से पहले समझ जाना, ओके। ये इलेवेंथ में पढ़ोगे सेट में, ठीक है ना, ठीक है। प्रूफ में चलते हैं। प्रूफ क्या है? पहले तो हम कंसीडर कर रहे हैं कि मानना W one intersection W two में कितने एलिमेंट प्रेजेंट है? के एलिमेंट प्रेजेंट है, ठीक है। Dimensional W one intersection W two में कितने एलिमेंट प्रेजेंट हैं? के एलिमेंट, ओके। तब सेट बनाते हैं एस। एस हमारा सेट है जिससे एस में के एलिमेंट होंगे, X one X two dash X K, be a basis of W one intersection W two. जब मतलब ये सेट जो है वो बेसिस है W one intersection W two का। बेसिस का मतलब क्या हुआ कि एस जो है सबसेट हो, होगा डब्ल्यू वन का, या एस जो सबसेट होगा डब्ल्यू टू का, ठीक है। मतलब ऐसे भी बोल सकते हैं अगर एस के पास के एलिमेंट हैं, ठीक है, और वो बेसिस है W one intersection W two का, तब हम लिख सकते हैं dimensional W one intersection W two बराबर के, ओके। और एक रिक्वेस्ट आपसे, अगर यहाँ तक पहुँचे गए देख चुके हो तो Like और सब्सक्राइब, सब्सक्राइब को जरूर करें। सब्सक्राइब करने में कुछ जाता होता है नहीं, बस टिप दो कैसे भी, हाथ से टिपो, नाक से टिपो, बस कैसे भी उसे क्लिक कर दो। चलिए आगे चलते हैं। अगेन अब हमने पहला सेट लिया था एस सेट, जिसमें एक के एलिमेंट था और वो बेसिस था W one intersection W two का। इसका मतलब कि W one dimensional W one intersection W two equal to K, ठीक है। वैसे ही एक, एक और सेट लेते हैं एस वन सेट, जिसमें के एलिमेंट है और फिर एम एलिमेंट है, और वो बेसिस है किसका? डब्ल्यू वन का। क्यों हम के और एम एलिमेंट लिए हैं डब्ल्यू वन में, क्यों नहीं हम इंटर, देखो अभी यहाँ पे समझाए हम, कि डब्ल्यू वन में एक दो तीन चार, डब्ल्यू टू में वो एक दो तीन पाँच, तो डब्ल्यू वन इंटरसेक्शन डब्ल्यू क्या होगा, एक दो तीन, मतलब कि वो जो कॉमन एलिमेंट है वो इंटरसेक्शन में हो गया। तो मान लो ये तो W one intersection W two, यानी ये डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू में कॉमन एलिमेंट जो थे वो है। अब जब अलग अलग लेंगे, जब अलग अलग लेंगे तो देखो वन टू थ्री तो है ही, एक्स्ट्रा भी तो एलिमेंट है, वही सेम टू सेम यहाँ पे भी है, ये तो होगा ही के तक, लेकिन उसके एक्स्ट्रा भी एलिमेंट हो सकते हैं डब्ल्यू के पास, डब्ल्यू वन के पास, वो हो गया Y one Y two dash Y M. Same to same वही एक और सेट लेंगे, दे-, आगे देखते हैं। <clears throat> देखिए एक और स-, ए, जब बेसिस हो गया, पहले यहाँ पे देख लीजिए, पहले बेसिस हो गया डब्ल्यू वन, तो के प्लस एम लिख सकते हैं, यानी डा-, अ, डायमेंशनल डब्ल्यू वन के पास कितने एलिमेंट है, के प्लस एम एलिमेंट है। यहाँ पे देखो अगर ये डायमेंशनल बन गया, अ, बेसिस बन गया डब्ल्यू वन का, S one set W one का बेसिस बन गया, इसका मतलब कि डायमेंशनल डब्ल्यू वन के पास कितने एलिमेंट है, के प्लस एम, ठीक है। अब देखो अगेन, अब डब्ल्यू टू के लिए लेंगे सेट टू, सेट टू में क्या होगा, इतना तो है ही, ये तो कॉमन एलिमेंट था के, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा भी तो हो सकता है, जैसे यहाँ पे था एक दो तीन तो है, मतलब ये सेम टू सेम है, लेकिन एक्स्ट्रा क्या था, पाँच था, वैसे ही इसमें भी अलग होगा, Z one Z two Z T, यानी टी एलिमेंट के एलिमेंट तो है और साथ में टी एलिमेंट भी है अलग अलग। अब इन दोनों का अगर इंटरसेक्शन निकाल देंगे, डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू का इंटरसेक्शन निकालने, निकालेंगे तो सिर्फ X one X two dash X K निकलेगा। ओके ठीक है, उम्मीद है समझ गए होंगे। देन डायमेंशनल डब्ल्यू वन बराबर के प्लस टी, सॉरी ये डायमेंशनल डब्ल्यू टू होगा, ये डायमेंशनल टू बराबर के प्लस टी, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन में क्या गिवन था, क्वेश्चन में देखो गिवन था कि dimensional one plus dimensional two plus dimension, sorry dimensional one plus dimensional two minus dimensional W one intersection W two. इसके मतलब कि ये इन दोनों हमने ये भी निकाल लिया, ये भी निकाल लिया और ये भी निकाल लिया, तो इन दोनों को जोड़ के और इसमें से घटा देंगे, और जो घटाएँगे जितना आएगा उसको इसके इक्वल दिखा देंगे। जब ये वाला उसके इक्वल आ जाएगा तब ये दोनों बराबर हो जाएँगे, प्रूफ हो जाएँगे। नहीं समझ में आया? ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ आप समझिए। राइट हैंड साइड दिया था ना, W one dimensional W one plus dimensional W two minus dimensional W one intersection W two, मतलब कि डायमेंशनल डब्ल्यू वन का हम कितना निकाले थे, K plus M, dimensional W two का कितना निकाले थे, के प्लस टी, और माइनस, माइनस करना है W one intersection W two, तो दोनों में कितने एलिमेंट प्रेजेंट थे, के एलिमेंट थे, के से के खत्म, K plus M plus T. Okay, यानी ये जो सिचुएशन है, यानी जो को, जो हमें प्रूफ करने के लिए दिया था उसका राइट हैंड साइड वाला वो किसके बराबर है, K plus M plus T के बराबर। नाउ टू प्रूव theorem, अब therom को प्रूफ करने के लिए वी हैव टू शो, क्या शो करना पड़ेगा, dimensional W one plus W two बराबर होगा K plus M plus T.
ठीक है ना। अगर ये इस के प्लस एम टी के बराबर हो जाए तब तो ये इसके जगह पर पुट कर देंगे। जब इसके जगह पुट करेंगे तो dimensional W one plus W two किसके बराबर हो जाएगा, डायमेंशनल डब्ल्यू वन, यानी therom प्रूफ हो जाएगा। ओके, अब इसको इतना दिखाने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो इसको इतना दिखाने के लिए इतना करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, वी क्लेम दैट, हम एक क्लेम करेंगे, इस एक सेट लेंगे एस थ्री, उस सेट में कितने कितने एलिमेंट होंगे, के एलिमेंट हो गए, एम एन एलिमेंट हो गए और टी एलिमेंट हो गए, तभी ना तीनों एलिमेंट होगा और वो तीनों एलिमेंट जो सेट कंटेन किया होगा वो इसका बेसिस बनाएगा W one plus W two का। जब बेसिस बना देगा तो हम लिख देंगे कि dimensional W one plus W two equal to K plus M plus T. Okay, तो हमें क्या क्लेम करना है कि एस थ्री एलिमेंट सेट है, जो एस थ्री सेट के पास एलिमेंट है के एलिमेंट, एम एलिमेंट और टी एलिमेंट, ठीक है ना। और ये बेसिस बना रहा है W one plus W two. जब इतना हम इसको क्लेम कर देंगे तो हम लिख देंगे कि dimensional W one plus W two बराबर होगा के प्लस एम प्लस टी, और उसके बाद इसके जगह ले जाकर डायमेंशनल प्लस डब्ल्यू टू को रख देंगे, therom प्रूफ। तब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए सबसे पहले हमें दिखाना पड़ेगा कि एस थ्री जो है लीनियर इंडिपेंडेंट है। क्या है, लीनियर इंडिपेंडेंट। लीनियर इंडिपेंडेंट के दिखाने का क्या होता है कि एक स्केलर और वेक्टर से मल्टीप्लिकेशन और जीरो के इक्वल कर देते हैं। ओके, अगर वो लीनियर, अगर सारे स्केलर जीरो के इक्वल हो गए तो क्या हो गया, लीनियर इंडिपेंडेंट हो गया, ठीक है ना। तो ये हमें वेक्टर तो है ही, इसमें स्केलर से मल्टीप्लाई करना है। तो अब इसमें के वेक्टर है, एम वेक्टर है और टी वेक्टर है, तो स्केलर भी लेंगे, के स्केलर तक एलिमेंट लेंगे, एम स्केलर तक और टी स्केलर। तो के के लिए A one A two A K, B के लिए, एम के लिए B one B two B M और टी के लिए C one C two C T belong कर रहा है एफ में। एफ क्या है, स्केलर है, ठीक है ना। मतलब कनेक्ट मतलब ये सभी क्या है, स्केलर है। अब स्केलर और वेक्टर से मल्टीप्लिकेशन, तो स्केलर और वेक्टर से मल्टीप्लिकेशन और दोनों का एडिशन, यानी A one X one, A one X one, A two X two, A K X K, okay. वैसे ही दोनों को सम करके जीरो के इक्वल कर देंगे, ठीक है, समझ में आया। अब देखो ये जो सिचुएशन है, यानी C one Z one C two Z two C T Z T, इसको जीरो को मतलब इस राइट हैंड साइड लेकर आ जाएंगे। ओके, जब right side right hand side लेकर आएंगे तो माइनस हो जाएगा, ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट हो गया। ओके, कोई डाउट, एनी डाउट, सब क्लियर है। देखो बस इसको इस साइड लेकर आना है और माइनस में रहेगा, ब्रैकेट में कर लो, माइनस बाहर रहेगा। अब देखो यहाँ पे ध्यान से, ये A one X one A two X two, ठीक है, और ये B one Y one B one Y two और that is B M Y M, ये किसके सेट है, ये किस में बिलोंग कर रहा है, ये डब्ल्यू वन में बिलोंग कर रहा है। कैसे, डब्ल्यू वन के एलिमेंट के क्या कहते हैं, देखो डब्ल्यू वन का सेट जो बेसिस था तो उसमें क्या था, के तक एलिमेंट था और एम तक एलिमेंट था। तो इस सेट का लीनियर कॉम्बिनेशन बन रहा है ना, ये तो लीनियर कॉम्बिनेशन बन रहा है, ओके, तो लीनियर कॉम्बिनेशन बन रहा है तो अभी बन रहा है तो कोई बात नहीं, लीनियर कॉम्बिनेशन बन रहा है तो के एलिमेंट है और एम एलिमेंट है, तो के एलिमेंट और एम एलिमेंट किसमें थे, डब्ल्यू वन में थे, ठीक है। मतलब कि पूरा का पूरा सेट क्या कर रहा है, डब्ल्यू वन में बिलोंग कर रहा है। कहने का मतलब ये है कि ये एलिमेंट इस एलिमेंट के इक्वल है, ओके, और ये एलिमेंट जो है वो डब्ल्यू वन बिलोंग कर रहा है, मतलब कहने का मतलब कि ये भी तब एलिमेंट डब्ल्यू वन में बिलोंग करेंगे, ओके। समझा सिचुएशन। ये A one X one, A two X two, A K X K, K element हो गए और ये एम एलिमेंट हो गए। के और ए, के और एम एलिमेंट का लीनियर कॉम्बिनेशन हो रहा है, लीनियर कॉम्बिनेशन हो रहा है, लेकिन एलिमेंट किसके हैं, डब्ल्यू वन में, डब्ल्यू वन का एलिमेंट है ना सब ये, तो ये डब्ल्यू वन में बिलोंग कर रहा है, लेकिन ये एलिमेंट जो है इस एलिमेंट के इक्वल है, यानी C one Z one, C two Z two, C T Z T के बराबर है। मतलब जब ये डब्ल्यू वन बिलोंग कर रहा है तो ये भी डब्ल्यू वन में बिलोंग ही करेगा, ओके। तो ये हमारा इक्वेशन सेकंड बन गया। अब आगे देखो, अब देखो C one Z one, C two Z two belong कर रहा है डब्ल्यू टू में, कैसे, ये एलिमेंट किसके हैं, जेड वन और Z two, Z one Z two Z three Z T तक एलिमेंट किसमें बिलोंग कर रहे थे, टी जे डब्ल्यू टू में बिलोंग कर रहे थे, डब्ल्यू टू में बिलोंग कर रहे थे ना, ये, ये किसमें बिलोंग कर रहा है, डब्ल्यू टू में बिलोंग कर रहा है। तो अब देखो, अब इक्वेशन सेकेंड, फर्स्ट और सेकेंड, यानी फर्स्ट और सेकेंड कहने का मतलब मैं बोला था ना, जब right hand side, sorry left hand side W one में बिलोंग कर रहा है तो राइट हैंड साइड भी डब्ल्यू वन में बिलोंग करेगा, और हमें पहले से पता है कि ये डब्ल्यू टू में बिलोंग कर रहा है और हमें इक्वेशन से मिल गया कि डब्ल्यू वन में बिलोंग कर रहा है, तब इसका कहने का मतलब ये है, तब हमें मिल जाएगा, अ, इक्वेशन थर्ड और फोर्थ से, इक्वेशन थर्ड और फोर्थ से कि ये दोनों इंटरसेक्शन है, मतलब कि W one intersection W two दोनों में कॉमन एलिमेंट है, तो हम लिख सकते हैं कि C one Z one plus dot C two Z two belong W one intersection W two में। समझ आया ना? ये हमें पता है कि ये एलिमेंट डब्ल्यू टू में बिलोंग कर रहा है, लेकिन ये कैसे निकला है, ये left hand side W one के इक्वल था तो राइट हैंड साइड भी डब्ल्यू वन के में बिलोंग करेगा, ठीक है, वो इक्वेशन से निकला है, ठीक है ना। अब ये देखो, ये दोनों, अ, सेट जो है डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू, इन दोनों के एलिमेंट जो है इक्वल है, यानी हम लिख सकते हैं W one intersection W two, और ये क्या है, लीनियर कॉम्बिनेशन बना रहा है, और लीनियर कॉम्बिनेशन जब बना रहा है तो ये बेसिस है W one intersection W two का। W one intersection W two का जब बेसिस कौन था, एस था ना, एस के एलिमेंट कितने थे, के, के एलिमेंट थे। देखो यहाँ पे डब्ल्यू वन इंटरसेक्शन डब्ल्यू टू जब बेसिस बना रहे थे उसके पास कितने एलिमेंट थे, के एलिमेंट है। तो वही सिमिलर यहाँ पे भी हो रहा है, इसके पास भी टी एलिमेंट है W one intersection W two में, यानी हम इसको लिख सकते हैं कि C one Z one plus C two Z two belong कर रहा है W one intersection W two में। अब W one intersection W two के एलिमेंट कौन कौन थे, X one X two dash X M थे ना, सॉरी एक्स के, एक्स के। ये W one intersection W two के एलिमेंट है, यानी ये एलिमेंट इसके एलिमेंट के बराबर होगा, यानी C one Z one C two Z two dash C T Z T बराबर होगा <clears throat> X one X two dash X के। और ये क्या है, स्केलर है, इस, इसको लीनियर कॉम्बिनेशन बनाया गया है। ओके, तो एक स्केलर लिया गया है W D one X one D two X two dash D K X K. Okay, अब इसको इस साइड लेकर आ जाएंगे तो हो जाएगा C one Z one C two Z two minus D X one minus D X two, minus में हो जाएगा सभी लोग। जब माइनस में हो जाएगा तो ये लीनियर इंडिपेंडेंट है, ये क्या है, लीनियर इंडिपेंडेंट है। इसका मतलब कहने का मतलब कि सभी स्केलर जो है C one C two C T zero के इक्वल हो जाएगा, C one C two C T zero के इक्वल हो जाएगा। अब जब ये C one C two C T zero के इक्वल हो गया तो इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे। जब इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे, इक्वेशन फर्स्ट क्या था हमारा, ये था ना, तो यहाँ पे जब जीरो पुट कर देंगे तो यानी जीरो हो गया पूरा, यानी A one X one A two X two B one Y two B M Y M equal to zero हो जाएगा। देखो यानी जो ये एलिमेंट और ये एलिमेंट जीरो के इक्वल हो गया। But this vector are linear independent, लेकिन ये वेक्टर क्या है, लीनियर इंडिपेंडेंट है, इसीलिए इसका भी सभी स्केलर जीरो के इक्वल हो जाएगा। यानी हमने एस थ्री मतलब हमने मिल गया कि सी वन सी टू तो जीरो के इक्वल था ही, अब ये ये भी लीनियर इंडिपेंडेंट हो गया, जीरो के इक्वल हो गया, यानी सभी इसके स्केलर भी जीरो के इक्वल होंगे, यानी सभी के सभी स्केलर जीरो मिल गए। कहने का मतलब ये कि एस थ्री जो है लीनियर इंडिपेंडेंट सेट बन गया। ठीक है, अब दूसरा का कंडीशन क्या देखेंगे, second condition, now we have to show L S three यानी लीनियर स्पान इक्वल होगा W one plus W two का। ओके, अब since L S three subset of W one plus W two, क्यों क्यों इसका सबसेट है ये लीनियर स्पान एस थ्री, क्योंकि W one plus W two sub space है वी का, दिया है ना क्वेश्चन कि डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू दो सब स्पेस है वी के, इसीलिए लीनियर स्पान सबसेट होगा W one plus W two का। अगर मान लो कि W one plus W two में अल्फा एलिमेंट बिलोंग कर रहा है, कितना एलिमेंट, अल्फा एलिमेंट, कोई भी एनी अल्फा एलिमेंट लिख देना, any alpha in any element of W one plus W two belong कर रहा है। ओके, तब अल्फा जो इक्वल होगा some element of W one, कुछ एलिमेंट डब्ल्यू वन के होंगे, कुछ एलिमेंट डब्ल्यू टू के होंगे। सिंपल सी बात है, जब अल्फा इक्वल है W one plus W two का, मतलब कि कुछ एलिमेंट डब्ल्यू वन का होगा <clears throat> और कुछ एलिमेंट डब्ल्यू टू का होगा। अब जो कुछ एलिमेंट डब्ल्यू वन के हैं और कुछ एलिमेंट जो डब्ल्यू टू के हैं, उनका लीनियर कॉम्बिनेशन यानी linear combination of W one and linear combination of W two, और जब दोनों लीनियर कॉम्बिनेशन करेंगे डब्ल्यू वन का डब्ल्यू टू का, तो वो निकल के आ जाएगा हमारे पास a linear combination of S three. ठीक है, नहीं समझ आया? कोई बात नहीं, इसको हम यहाँ पे न्यूमेरिकली रखे हैं। तो यहाँ पे क्या था कि some element of W one, यानी डब्ल्यू वन के एलिमेंट कौन कौन थे? के एलिमेंट था और एम एलिमेंट था। डब्ल्यू वन का एलिमेंट था ना, ध्यान से देखो, डब्ल्यू वन के एलिमेंट कौन कौन थे? डब्ल्यू वन के एलिमेंट के और एम था और डब्ल्यू टू के के और टी था। तो डब्ल्यू वन के एलिमेंट हो गए X one X two X K, Y one Y two Y M, और डब्ल्यू टी के एलिमेंट हो गए X one X two X K, Z one Z two Z T. ठीक है, ये डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू के एलिमेंट हो गए। अब क्या बोल रहा है कि linear combination of W one, यानी इसका लीनियर कॉम्बिनेशन, लीनियर कॉम्बिनेशन कैसे बनता है? एक स्केलर और एक वेक्टर से मल्टीप्लाई। तो वेक्टर तो दिया हुआ है और एक स्केलर लेंगे, स्केलर से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी ए वन एक्स वन ये स्केलर हो गया और ये बी स्केलर हो गया, यानी B Y one Y two. अब इस वाले में देखो ये X one X two X K, ये X one X two X, दोनों तो सेम था, तो इसमें ए लिए थे हम स्केलर, यहाँ पे ए लिए है ना, तो इसमें ए डैश ले लेते हैं, ए डैश कुछ भी ले सकते हैं आप, एम ले सकते हैं, कुछ भी स्केलर, ठीक है ना, कोई बात नहीं, हम इसको बस ए डैश ले लिए हैं और यहाँ पे सी ले लिए हैं, ठीक है, इन दोनों का लीनियर कॉम्बिनेशन बनाया है। और लीनियर कॉम्बिनेशन बनाया तो ये देखो ये वाला, ये पार्ट और ये पार्ट तो इक्वल है, यानी इस, इसमें एक्स वन कॉमन कर लेंगे, जब एक्स वन कॉमन कर लेंगे तो इतना मिलेगा, ये भी इतना मिलेगा, और डैश ये बन गया एम एलिमेंट और ये बन गया टी एलिमेंट। अब देखो ये भी तो एक स्केलर ही है ना, और ये भी एक स्केलर ही है, मान लो कि दोनों एक है, तो स्केलर और वेक्टर मल्टीप्लाई, स्केलर और वेक्टर मल्टीप्लाई, और वैसे स्केलर वेक्टर मल्टीप्लाई, तो ये किसके, ये क्या बन गया, ये किस में था, ये एस थ्री में था ना, एस थ्री में ना तीनों एलिमेंट थे, के एलिमेंट भी था, एम एलिमेंट भी था और टी एलिमेंट भी था, यानी अल्फा इक्वल हो गया। वही यहाँ पे लिखा है कि अल्फा जो है लीनियर कॉम्बिनेशन है एस थ्री का। एस थ्री सेट में कितने एलिमेंट थे, के एलिमेंट था, एम एलिमेंट था और टी एलिमेंट था, और ये हमें मिल गया के एलिमेंट, एम एलिमेंट और टी एलिमेंट, और इन दोनों का लीनियर कॉम्बिनेशन, यानी हमें मिल गया alpha belong L S three, मतलब कि W one plus W two ही सबसेट होगा एल एस थ्री के, लीनियर स्पान हो गया, मतलब कि एस थ्री जो बेस हो, बेसिस हो गया W one plus W two का। जब एस थ्री बेसिस हो गया W one plus W two का, तो हम लिख सकते हैं dimensional W one plus W two बराबर के प्लस एम प्लस टी, ठीक है ना। तब हमें मिल गया कि अब के प्लस एम टी की जगह पर पुट कर देंगे, क्या पुट करेंगे, dimensional W one plus W two, जब पुट कर देंगे तो हमें ये therom प्रूफ हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद, बहुत मेहनत लगा है, एकदम फटाक से सब्सक्राइब का बटन क्लिक कर दे कैसे भी। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।